Welcome to only IAS. स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 4 February 2021। तो आइए देख लेते हैं ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। हमारा पहला आर्टिकल पट्टचित्रा पेंटिंग के बारे में है। इस पेंटिंग का जिक्र अभी हाल ही में हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने अपनी मन की बात प्रोग्राम में किया। इस पेंटिंग के बारे में जान लेते हैं। पट्टचित्रा ये संस्कृत के दो शब्दों से मिलकर बना है, पट्ट यानी कि कैनवस और चित्र यानी कि पेंटिंग। पट्टचित्रा को कपड़े के ऊपर पेंट किया जाता है। ये दो राज्यों में काफी प्रचलित है, वेस्ट बंगाल और उड़ीसा में। सबसे पहले उड़ीसा में जो पट्टचित्रा पेंटिंग बनाई जाती है, जिसे ओडिशा पट्टचित्रा कहा जाता है, उसके बारे में बात करते हैं। देखिए, ये पेंटिंग्स हिंदू माइथोलॉजी पर बेस्ड होती हैं, जो वैष्णव सेक्ट के भगवान जगन्नाथ से इंस्पायर्ड होती हैं। इसमें हमेशा नेचुरल कलर्स का ही इस्तेमाल किया जाता है। ट्री के गम का, सेल्स का या फिर कालिक का इस्तेमाल ब्लैक कलर के लिए किया जाता है। पेंटिंग को ट्रेडिशनल वे में तैयार किया जाता है उड़िया पेंटर के द्वारा, जिसे चित्रकार कहा जाता है। यहाँ पर स्टाइल की बात करें तो क्लासिकल एलिमेंट्स भी मिलेंगे और फोक एलिमेंट्स भी मिलेंगे। हालांकि जो फोक एलिमेंट्स हैं वो ज़्यादा प्रभावी दिखेंगे आपको इन पेंटिंग्स में, और जो कपड़े या पहनावे दिखाए जाते हैं इन पेंटिंग्स में, वहाँ पर आपको मुगल इन्फ्लुएंस भी दिखेगा। पॉपुलर थीम्स क्या हैं जिन पर ये पेंटिंग्स बनाई जाती हैं? तो थिया बाधिया, जिसमें भगवान जगन्नाथ को डिपिक्ट किया जाता है, कृष्ण लीला, जिसमें भगवान कृष्ण को दिखाया जाता है बाल रूप में, दशावतार पट्टी, यहाँ पे भगवान विष्णु के 10 अवतारों को दिखाया जाता है, और पंचमुखी, जहां पर भगवान गणेश को 5 मुख वाले देवता के रूप में दिखाया जाता है। बात करते हैं बंगाल पट्टचित्र के बारे में। इसमें जो नैरेटिव बंगाली पेंटिंग होती है उसे कपड़े पर पेंट किया जाता है। कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं, माइथोलॉजिकल, रिलीजियस स्टोरीज, फोकलोर या फिर सोशल इश्यूज भी डिपिक्ट किए जाते हैं। जो बंगाली आर्टिस्ट पट्टचित्रा बनाते हैं उन्हें पटुआ कहा जाता है। यहाँ पर भी नेचुरल कलर्स का ही इस्तेमाल किया जाता है। देखिए, कालीघाट पट्टचित्र एक वेरिएंट है पट्टचित्रा पेंटिंग का, जो कि बंगाल पट्टचित्रा से बिलोंग करता है। ये लास्ट ट्रेडिशन था जो बंगाल पट्टचित्रा में इवॉल्व हुआ, डेवलप हुआ। इसे डेवलप किया गया था जैमिनी रॉय जी के द्वारा। बहुत ही फेमस पेंटर रहे हैं ये बंगाल के। इन्हें 1955 में स्टेट अवार्ड ऑफ पद्म भूषण से भी नवाजा गया था। कई सारे बुद्धिस्ट लिटरेचर में भी पट्टचित्रा पेंटिंग का जिक्र मिलता है, जैसे कि हरिवंशा, अभिज्ञान शाकुंतलम, मालविकाग्निमित्रम और हर्षचरिता। यहाँ पर हमें इस पेंटिंग का जिक्र दिख जाएगा। तो ये आर्टिकल हमने पट्टचित्रा पेंटिंग पर कवर किया। अब हम देखते हैं अपना अगला आर्टिकल।
हमारा next article global climate litigation report 2020 के बारे में है, जिसे अभी हाल ही में यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा रिलीज किया गया है। क्या हो अगर आप किसी गवर्नमेंट के खिलाफ इस आधार पर केस कर दें कि क्लाइमेट चेंज होने की वजह से आपकी उम्र कम हो रही है या आपकी हेल्थ को नुकसान पहुंच रहा है। ऐसा कई सारी जगहों पर अब हो रहा है जहां सरकारों के खिलाफ केस फाइल किए जा रहे हैं कि वो क्लाइमेट चेंज को अच्छे से हैंडल नहीं कर रहे हैं। इसी संबंध में इस रिपोर्ट को पब्लिश किया गया यूएनईपी के द्वारा Sabin centre for climate change law के साथ मिलकर, जो कि कोलंबिया यूनिवर्सिटी में सिचुएटेड है। ये रिपोर्ट हाईलाइट करती है कि क्लाइमेट लिटिगेशन के केसेस हाल के सालों में काफी तेजी से बढ़ रहे हैं और अब ये मुद्दा कोर्ट रूम में जा रहा है। क्या की हाईलाइट्स निकल के आई इस रिपोर्ट में जो पब्लिश की गई? ये कहा गया कि पिछले तीन सालों में क्लाइमेट चेंज के मुद्दे पर जो लिटिगेशंस किए जा रहे हैं उनकी संख्या दोगुनी हो गई है। इसके वजह से अब सरकारों के ऊपर दबाव बन रहा है कि वो अपनी क्लाइमेट कमिटमेंट्स को सीरियसली लेकर इंप्लीमेंट करें और कॉर्पोरेट एक्टर्स पर भी सेम दबाव बन रहा है। ये जो केसेस हैं ये गवर्नमेंट्स को कंपेल करते हैं कि वो और एम्बिशियस क्लाइमेट चेंज मिटिगेशन और एडेप्टेशन गोल्स ऑप्ट करें और उसे पूरा करें। डेटा के तौर पे बात करें तो 2017 में जहां 24 देशों में आठ सौ चौरासी ऐसे केस दाखिल किए गए, यानी कि 884, वही 2020 में इन केसेस की संख्या बढ़कर 1550 हो चुका है 38 कंट्रीज में यूरोपियन यूनियन कोर्ट्स को मिलाकर। अब यहां पर बात करते हैं यूएनईपी के बारे में, जिसे फिफ्थ जून 1972 को इस्टेब्लिश किया गया एक ग्लोबल एनवायरमेंटल अथॉरिटी के रूप में। ये ग्लोबल एनवायरमेंटल एजेंडा के साथ डील करते हैं ताकि पूरी दुनिया में सस्टेनेबल डेवलपमेंट को प्रमोट किया जा सके यूएन सिस्टम के भीतर, और ये एनवायरमेंट प्रोटेक्शन को एडवोकेट करते हैं पूरी दुनिया में। कई सारी मेजर रिपोर्ट्स जारी की जाती हैं, रिलीज की जाती हैं यूएनईपी के द्वारा, like emission gap report, global environment outlook, frontiers, invest into healthy planet. कुछ कैंपेन्स भी ये चलाते हैं like beat pollution, UN 75, world environment day, wild for life. इसका हेडक्वार्टर केन्या के नैरोबी में है। हमारा next article centre for wetland conservation and management के बारे में है, यानी कि C W C M. Indian government ने अभी अनाउंस किया कि वो ऐसा एक सेंटर एस्टैब्लिश करेंगे जो कि भारत का पहला वेटलैंड के लिए इस प्रकार का सेंटर होगा। ये centre national centre for sustainable coastal management का पार्ट होगा, जो कि चेन्नई में सिचुएटेड है और ministry of environment, forest and climate change के तहत काम करता है। अगर हम बात करते हैं सी डब्ल्यू सी एम की, तो ये जो वेटलैंड को लेकर स्पेसिफिक रिसर्च नीड्स है उनको पूरा करेगा और नॉलेज गैप को अवेल करवाने में हेल्प करेगा, ताकि हम वेटलैंड्स को अच्छी तरीके से प्रिजर्व कर सकें और इस संबंध में प्रॉपर रिसर्चेस कर सकें।
ये कुछ ऐसे एप्लीकेशंस में भी मदद करेगा, ऐसे अप्रोचेस में हेल्प करेगा जिसका इस्तेमाल करके हम वेटलैंड्स को कंजर्व कर सकते हैं, रीस्टोर कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं या बुद्धिमत्तापूर्ण तरीके से उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। की फंक्शंस क्या होंगे इस सेंटर के? ये पार्टनरशिप करेगा या अपने नेटवर्क्स को और ब्रॉड करेगा नेशनल लेवल पर भी और इंटरनेशनल लेवल पर भी, ताकि हम वेटलैंड्स को कंजर्व कर सकें। एक नॉलेज हब के रूप में काम करेगा जहां पर वेटलैंड्स को प्रिजर्व करने के जो टेक्निक्स हैं या फिर जो भी अप्रोचेस हैं उनको एक तरीके से तैयार किया जाएगा। ये नेशनल, स्टेट और यूटी की गवर्नमेंट्स को असिस्ट करेगा कि वो ऐसे प्लान्स एंड पॉलिसीज बनाएं, रेगुलेटरी फ्रेमवर्क्स बनाएं जिनसे हम ना केवल अच्छी तरीके से वेटलैंड्स को मैनेज कर सकें बल्कि उनके प्रिजर्वेशन के लिए रिसर्चेस वगैरह को भी प्रमोट कर सकें। तो ये पूरा आर्टिकल हमने इस particular centre for wetland conservation and management के बारे में डिस्कस किया। हमारा next article Shivalik elephant reserve के बारे में है। उत्तराखंड की सरकार ने अभी एक स्टे लगा दिया है अपने खुद के ऑर्डर पर, जिसके तहत वो शिवालिक एलिफेंट रिजर्व को डी नोटिफाई करने वाले थे। डी नोटिफाई करने का मतलब यह है कि अगर इसे डी नोटिफाई कर दिया जाएगा तो Shivalik elephant reserve Shivalik elephant reserve नहीं रह जाएगा। हालांकि हाथी तो तब भी वहां रहेंगे, लेकिन वहां पर डेवलपमेंट एक्टिविटी स्टार्ट हो जाएंगी, जिसके बाद डेफिनेटली इन एलिफेंट्स के लिए उनका नेचुरल हैबिटेट खत्म होगा और उन्हें नुकसान होगा। इस बात को लेकर एनवायरमेंटलिस्ट काफी ज्यादा चिंतित थे कि उत्तराखंड की सरकार को ऐसा नहीं करना चाहिए। खैर, अभी तो स्टे लगा दिया गया है, भविष्य में देखेंगे कि क्या होगा। क्या उत्तराखंड की सरकार वास्तव में इसे डी नोटिफाई कर देगी, जो कि निश्चित तौर पर वाइल्ड लाइफ के लिए बेहतर नहीं होगा। बात करते हैं इस शिवालिक एलिफेंट रिजर्व के बारे में। ये उत्तराखंड के कुमाऊं और गढ़वाल रीजन को कवर करता है। लोकेशन मैप में देखना चाहते हैं तो देखिए India के मैप में नॉर्थ में यहां पर आपको उत्तराखंड दिखाई पड़ता है और उत्तराखंड का ये जो हिस्सा है यहां पर आपको ये एलिफेंट रिजर्व मिलेगा, गढ़वाल और कुमाऊं का पूरा रीजन कवर करते हुए। ठीक है, इसे 2002 में नोटिफाई किया गया था प्रोजेक्ट एलिफेंट के तहत एक एलिफेंट रिजर्व के रूप में, ताकि एलिफेंट को वहां पे प्रिजर्व किया जा सके। और जब से इसे एलिफेंट रिजर्व के रूप में नोटिफाई किया गया है उसके बाद से यहाँ पे हाथियों की संख्या काफी तेजी से बढ़ी है। अभी यहाँ पर हाथियों की संख्या 2000 के ऊपर हो गई है। जब इसे नोटिफाई किया गया था तो 1300-1400 यहाँ पर हाथी केवल हुआ करते थे। ये एक हाईएस्ट डेंसिटीज वाला एरिया है जहां पर एलिफेंट्स India में पाए जाते हैं। बात करते हैं और कौन से ऐसे प्रोटेक्टेड एरियाज हैं जो उत्तराखंड में हैं। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, जो कि India का पहला नेशनल पार्क भी था, valley of flowers national park, Nanda Devi national park, दोनों मिलाकर वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी बनाते हैं यूनेस्को का। गोविंद पशु विहार नेशनल पार्क और सेंचुरी, गंगोत्री नेशनल पार्क और नांदौर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। हमारा अगला आर्टिकल मतुआ कम्युनिटी के बारे में है। एक्चुअली में मतुआ कम्युनिटी के ऊपर इंडियन एक्सप्रेस में एक्सप्लेन्ड पेज पर एक आर्टिकल पब्लिश किया गया था।
जिसमें यह बताया गया था कि मतुआ कम्युनिटी का वेस्ट बंगाल की पॉलिटिक्स में कितना प्रोमिनेंट रोल है और अभी ये पॉलिटिकल डायनेमिक्स कैसे चेंज हुए हैं। एक्चुअली में मतुआ कम्युनिटी के लोग 2003 का जो सिटीजनशिप एक्ट है उसमें काफी लंबे समय से अमेंडमेंट की मांग कर रहे हैं ताकि उनके लिए सिटीजनशिप लेना आसान हो जाए। सिटीजनशिप की आवश्यकता क्यों पड़ती है? वैसे तो देखिए मतुआ कम्युनिटी के लोग बंगाल बॉर्डर के दोनों ही ओर रहते हैं, लेकिन बहुत बड़ी संख्या में इस कम्युनिटी के लोग बांग्लादेश का जब मतलब बांग्लादेश जब इवॉल्व होता है, एग्जिस्टेंस में आता है, तो उस दौरान जो वायलेंसेस हुए तो वो इस तरफ वेस्ट बंगाल में आ गए। उसके बाद से इन्हें सिटीजनशिप अवेल करने में काफी ज्यादा प्रॉब्लम होती है। ये चाहते थे कि कुछ संशोधन कर दिया जाए ताकि ये नागरिकता पा सकें। अभी तक तो ये जो वेस्ट बंगाल में वर्तमान की सरकार है उसका समर्थन करते रहे थे, लेकिन पॉलिटिकल डायनेमिक्स जो एक्सप्लेन किए गए हैं उसमें यह कहा गया कि जब से सरकार ने सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट पास किया है उसके बाद से निश्चित तौर पर हो सकता है कि ये कम्युनिटी अब सेंटर में जो सरकार है उसका समर्थन करे। खैर, मतुआ कम्युनिटी का वेस्ट बंगाल की पॉलिटिक्स में क्या रोल है ये हमारे लिए बहुत सिग्निफिकेंट तो नहीं है, बट इनके बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए। देखिए, ये एक रिलीजियस मूवमेंट था एक्चुअली में, जिसे 1870s में हरिचंद ठाकुर जी के द्वारा शुरू किया गया था, जो कि नामशूद्र फैमिली से बिलोंग करते थे, एक शेड्यूल कास्ट फैमिली से बिलोंग करते थे, जो कि ईस्ट बंगाल के सफल दंगा रीजन से आते थे। ठीक है, अर्ली ट्वेंटियथ सेंचुरी में उनके जो बेटे थे गुरुचंद जी, उन्होंने एक मूवमेंट के रूप में इसे ऑर्गेनाइज किया सोशली और पॉलिटिकली। 1915 में इसी दौरान मतुआ फेडरेशन का गठन किया गया, एस्टैब्लिश किया गया। आज जो मतुआज हैं वो वेस्ट बंगाल की second largest schedule caste population में आता है और काफी ज्यादा प्रोमिनेंट भी है। तो हमने इस कम्युनिटी के बारे में विस्तार से बात की। हमारा next article lower Arun hydro electric project के बारे में है। हाल ही में नेपाल की सरकार ने lower Arun hydro electric project का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो India के सतलुज जल विद्युत निगम को सौंप दिया है। ये जो lower Arun hydro electric project है ये नेपाल के संखुआ सभा और भोजपुर डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड होगा, जिसे एसजीवीएन यानी कि सतलुज जल विद्युत निगम के द्वारा डेवलप किया जाएगा। ये mutual economic growth and development को इंश्योर करेगा उस पूरे रीजन में। India और नेपाल के Bilateral relations को भी ये बेहतर करेगा। ये अरुण रिवर पर बनाया जाएगा, दैट्स वाई इसका नाम lower Arun hydro electric project रखा भी गया है। ईस्ट नेपाल में ये पूरा प्रोजेक्ट होगा। इसे बिल्ट, ओन, ऑपरेट और ट्रांसफर बेसिस पे बनाया जाएगा, बूट प्लान के बेसिस पे, जिसमें India की ये कंपनी इस पूरे प्रोजेक्ट को तैयार करेगी, ओन करेगी, कुछ समय तक अपना जो भी इन्वेस्टमेंट है उसे रिकवर करेगी। इस दौरान ये इसे ऑपरेट भी करते रहेंगे और बाद में ये इसे नेपाल को सौंप देंगे। कंप्लीट होने के बाद ये six, six seventy nine megawatt जो lower Arun hydro electric project है ये 3561 million unit electricity per annum produce करेगा। तो ये पूरा आर्टिकल हमने यहां पर कवर किया। हमारा next article Chauri Chaura incident के बारे में है। हमारे ऑनरेबल पीएम ने एक सेटेनरी सेलिब्रेशन को चौरी चौरा जो गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में है उत्तर प्रदेश में उसे इनॉग्रेट किया।
मतलब 100 साल पूरे हो चुके हैं इस इंसिडेंट के। चौरी चौरा उत्तर प्रदेश में सिचुएटेड है। 1920 के दौरान महात्मा गांधी जी एक nation wide non cooperation movement launch कर चुके थे। यहाँ पर नॉन वायलेंट तरीके से सिविल डिसओबीडियंस किया जा रहा था, सत्याग्रह किया जा रहा था, मतलब सरकार के रूल्स एंड रेगुलेशंस को ब्रीच किया जा रहा था। रॉलेट एक्ट के खिलाफ ये पूरा जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट है तैयार किया गया था। इसके बैकग्राउंड में एक और इशू था खिलाफत का। इतिहास में आप इस संबंध में विस्तार से पढ़ते भी हैं कि किस प्रकार से सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जब टर्की के खलीफा को पद से उतार दिया गया, गद्दी से उतार दिया गया, तो India के मुस्लिम नाराज हो गए। तो रॉलेट सत्याग्रह और खिलाफत दोनों इश्यूज को मिलाकर नॉन कॉपरेशन मूवमेंट स्टार्ट किया गया। लेकिन चौरी चौरा इंसिडेंट हो जाने के बाद इस नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को वापस ले लिया गया। एक्चुअली में क्या हुआ था, ये घटना जो है वो 4 February 1922 को हुई थी। उसके दो दिन पहले यानी कि 2 February 1922 को कुछ वॉलंटियर्स नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में पार्टिसिपेट करने जा रहे थे, जिनको लीड किया जा रहा था एक रिटायर्ड आर्मी सोल्जर्स, सोल्जर जिनका नाम था भगवान अहिर, उनके द्वारा। लेकिन जो प्रोटेस्ट था, ये जो प्रोटेस्ट था वैसे वो प्लान था फूड प्राइसेस जो काफी तेजी से बढ़ रहे थे, लिकर सेल जो हो रही थी उसके खिलाफ। लेकिन पुलिस ने लाठीचार्ज किया और कई सारे लीडर्स को गिरफ्तार कर लिया गया चौरी चौरा पुलिस स्टेशन में। इसके अगेंस्ट में प्रोटेस्ट किया जाना था 4 February को। भीड़ काफी ज्यादा एग्रेसिव हो गई, उन्होंने जो पुलिस स्टेशन था उसमें आग लगा दी। कई सारे पुलिसमैन और स्टाफ जो उस पुलिस स्टेशन में थे उन सभी लोगों की जान चली गई। इसके बाद गांधी जी 5 दिन का फास्ट रखते हैं पश्चाताप करने के लिए कि उनकी वजह से ये वायलेंस हुआ। गांधी जी ने ये महसूस किया कि अभी लोग तैयार नहीं हैं नॉन वायलेंस के इस पूरे मुद्दे के लिए। फाइनली 12 February 1922 को इंडियन नेशनल कांग्रेस ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को पूरी तरीके से बंद कर दिया, जो कि चौरा चौरी ट्रेजेडी का एक डायरेक्ट रिजल्ट था। अब आप बताइए कौन सा स्टेटमेंट सही है कौन सा गलत। पट्टचित्रा पेंटिंग, यहाँ पे कपड़े के ऊपर पेंटिंग की जाती है। वेस्ट बंगाल और उड़ीसा में ये प्रचलित है। ग्लोबल क्लाइमेट लिटिगेशन रिपोर्ट 2020 हाल ही में इसे जर्मन वॉच ने रिलीज किया, पब्लिश किया। Centre for wetland conservation and management, ये national centre for sustainable coastal management Chennai का पार्ट होगा, जो कि एक इंस्टीट्यूशन है ministry of environment forest and climate change के तहत। चौरी चौरा इंसिडेंट का पायोनियर कौन था? भगवान अहिर। आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है कौन सा फॉल्स है कमेंट बॉक्स में। इसका जवाब वहां पर आपको पिंड मिलेगा, लेकिन उसके पहले आप अपना जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। इस सेशन की PDF OnlyIAS के टेलीग्राम चैनल पे अपलोडेड मिलेगी, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस सेशन में यहीं पे रुकते हैं। Thank you very much.